दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे योट्व चैनल स्टडी जोन पर दोस्तो राजस्थान नर्सिंग आफिसर वेकैंसी से जुड़ी हुई उमिद्वारों के लिए एक बहुत ही एहम अपडेट निकल कर आ रही है उनकी डीवी प्रोसेस को लेकर क्योंकि दोस्तो लगतार उमिद्वारों के कमेंट भी आ रहे हैं कि क्या अचार सहीता लगने से पहले क्या जो डीवी की प्रोसेस है क्या वो पूरी हो सकती है या नहीं हो सकती है इसी को लेकर दोस्तो आयो की तरब से एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है साथी दोस्तो अगर एनम य जो पदे बढ़ाई गई है उसके बाद क्या यहां फार्मिस्ट और एनम की जो यहां पर आंकडे हैं क्या वो सेम रहेंगे या नहीं रहेंगे तो दोस्तो आंकडे चेंज होने के बाद आप सभी की जो कटप की प्रोसेस है और जो कटप की रेसियो है वो भी यहां पर जो ह decrees होने वाली है कम होने वाली है कितने कम होने वाली है इसके बारे में category wise आप सभी को सारी information दी जाएगी और साथ ही दोस्तों आप सभी के लिए एक बड़ी update होने वाली है nursing officer भगैंसी को लेकर कि फिर से इसमें एक बार जो है पदों को बृधी किया जा सकता है दोस्तों ऐसी क कुछ update निकल कर आ रही है जो मैं आप सभी को आज के इस वीडियो में देने वाला हूं तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले उमिद्वारों की जो डिमांड है यहां पर फार्मिस्ट को लेकर एनम को लेकर उनकी cut-up को लेकर वह क्या जाने वाल सभी को बताने वाला हूं क्योंकि लगतार इसके अंदर पद को इंक्रीज किया जा रहा है तो इन सभी सवालों का जवाब आज के इस वीडियो में आपको देने वाला हूं तो बने देगा हमारे यूट्व चैनल को आप सस्क्राइब कर लिजेगा क्योंकि नर्सिंग भरती हर एक अपडेट किसी भी से इंट्रल ही स्टेट से होँ आप सभी को सब से पहरे हमारे चैनल के माढ़लिम से प्रवाइट की जाती है तो चलिए दोस्तों मेल के लिए और साथी यहां पर फी मेल के उमिद्वार अगर फार्मिस्ट के लिए के ल capable और पर से लेकर 63 के बीच में ला रहे हैं जेनरल केड़े तो यस बार 100% इस विगैंसे के लिए सलेक्ट होने वाले है तो इसी के अनदर जो बात कर ले थे हैं आप सभी के लिए कि जो आप सभी की cut up की ratio है female के लिए कितने जाने वाली है तो 60 is cut to 61 जाने वाली है female की जो इतनी cut up जाने वाली है अगर female candidate इतने number of score बना रही है तो वो candidate इस बार 100% यहाँ पर selected है साथी बात कर लेते हैं दोस्तों OVC की OVC की cut up क्या जाने वाली है male और female की तो दोस्तों OVC में ज्यादा difference आप सभी को general से दहीं देखने को मिलेगा क्योंकि दोस्तों आप सभी की जो यहाँ पर 61 से लेकर यहाँ पर जो है 62 के बीच हो जाने वाली है और female की लिए दोस्तों यहाँ पर 59 से लेकर 60 के बीच में जाने वाली है अगर इतने number of score male और female के बन रहे हैं तो वो candidate इस बार 100% यहाँ पर selected हैं अब दोस्तों EWS की बात कर रहे हैं तो EWS की जो cut up है male की और female की इस बार OVC के मताबिद थोड़ी जाने वाली है यानि के दोस्तों आप सभी के 60 score to 61 होने वाले हैं और female की यहाँ पर दोस्तों कह सकते हैं कि 59 score to 50 59 score to 50 यहाँ 62 के बीच में number of score बन रहे हैं तो वो candidate इस बार select होने वाले हैं क्योंकि इस बार के जो आखेड़े polling के अनुसार जो उमिदवारों दवारा बताये गए थे वो इस बार OBC से EWS की cut up जो है क्योंकि दोस्तों almost same जाती है पर इस बार जो है थोड़ी हाई जाने की ज़्यादा chances हैं क्योंकि आप सभी के category wise को भी पदों में काफी ज़दा increasement की गई है अब बात कर लेते हैं दोस्तों SC और ST की cut up को लेकर यहाँ पर दोस्तों male और female को ले कर यानि कि दोस्तों ST के candidate है male के तो यहाँ पर जो है 58 से लेकर 59 के बीच number of score में उन्हें select कर ले जाएगा और साथी दोस्तों female के हैं तो यहाँ पर 56 से लेकर 57 के बीच उन्हें यहाँ पर select कर जाएगा ST के candidate हैं तो 56 से लेकर यहाँ पर जो है दोस्तों 58 के बीच में उन्हें यहाँ पर इस vacancy के लिए select कर जाएगा और female से हैं तो यहाँ पर 54 से लेकर 56 के बीच में या 55 के बीच में या 57 के बीच में कर नमबर score है तो उन्हें यहाँ पर दोस्तों 100% यहाँ पर select कर ले जाएगा तो इसी तरह से दोस्तोो e Attorney & M और यहां फर Farmist की जो update थी यहां पर cut-up को लेकर आप सबी को यहां पर पूरे तरह से provide कर दिया गया, आप DV की process की बात कर लें, तो दोस्तों अचार सही तह लगने से पहले आप सबीकी DV की process है उसे भी यहां पर पूरा कर लिया जाएगा उसके बारे में जल्द ही आप सभी के लिए अपडेट आने वाली है तो फिर मिलते हैं जोस्तों अगले वीडियो में तब अगले उस्तों जाहें दे